दोस्तों, मनुश्य नी हमारा मन बड़ा चंचल है। जहां हम केवल मृत्यू के पाद ही जा सकते हैं। स्रिष्टी के रचनाकार भगवान ब्रह्मा भी बहा निवास करते हैं। ये सब हमने या तो पढ़ा है, या लोक कताओं या बड़े बुजर्गों से सुना है। क्या आप जानते हैं कि स्रिष्टी की रचना करने वाले भगवान ब्रह्मा स्वयम कहां रहते हैं। क्या इसे देखा जा सकता है। इन सब भातों को जानने के लिए हमारे मन में जिग्यासा बढ़ने लगती है। क्या कभी अंतरिक्ष में स्वार्ग लोक, ब्रह्म लोक और नर्क लोक आदी हैं। दोस्तों इस ब्रह्मान में कितने लोक हैं और कितने भुवन हैं। आज आपको इस बाहरे में पूरी जानकारी देंगे। वेदों, ग्रंथों और पुराणों के अनुसार हमारे ब्रह्मान में तीन लोक और चोदह भुवन शामिल हैं, जिनका निर्मान भगवान शिवर और माता शक्ती ने मिलकर किया है। सबसे पहले हम तीन लोकों की बात करेंगे और उसके बाद चोदह भुवनों को जानेंगे। इन लोकों को हम कई अलग अलग नाम से जानते हैं। कुछ इसे आकाश, पाताल, प्रत्वी कहते हैं, तो कुछ इसे स्वर्ग लोग, प्रत्वी लोग और नर्क लोग कहते हैं, बहीं कुछ इसे देव लोग, मनुष्य लोग और दानव लोग कहते हैं, भले ही इनके नाम अलग-अलग हैं, लेकिन इनका अर्थ एक ही है, हमारी ज उपर की ओर है उसे स्वर्ग लोक या फिर देवलोक कहा जाता है और जो प्रत्विके नीचे की ओर है इन्हें पाताल लोक नर्क लोक या असुर लोक कहते हैं अब आपको ये पता चल गया होगा कि तीनों लोक किसे कहते हैं अब हम बात करेंगे चोदे भुवनों की पहला है भुवर लोग, जो कि हमारी दर्ती से उपर सबसे पहला भुवन है, इस लोग में दिव्यात्माई और रिशी मोने निवास करते हैं, ये लोग कई तरह से देवताओं की साहिता करते हैं, कभी कबार ये भुव लोग में आने की भी शक्ति रखते हैं, अगर उनके कर्म तो उने फिर देवताओं का पद भी मिलता है, और अगर उनके कर्म अच्छे ना हो, तो फिर मनुष्य का जन्म या फिर उससे नीचे का जन्म भी लेना पड़ता है, और कभी कभी तो देवताओं को भी प्रत्वी पर जन्म लेना पड़ता है, स्वार्ग लोग, बुवर ल अपसरा, मारुस, बासस, देवदत और दिवशक्तियों के साथ रहते हैं। ये लोक अकलपनिय लोकों में से एक माना चाहता है। और यहाँ पर अकलपनिय धन इच्छा पूर्ति करने वाले ब्रमांड गोमने के लिविवान, विबिन आयाओं में यात्रा करने की शम्ता और लंभा जीवनकाल, विबिमारी से मुक्ति है, स्वर्ग लोक का काम दानवों से सभी की रक्षा करना, प्रब्रमांड के सम्बंद में जरूरी प्रबंद करना, अमरावती स्वर्ग लोक की राजधानी है, काम देनुगाएं, तीन सिर्वाला सफेद हाती एहरावत, उड़न लोक का घर माना जाता है, यहाँ पर निवास करने वाले रिशी मोनी, भूलोक और सत्य लोक में आ जा सकते हैं, और यह सभी अपनी च्छानुसार कहीं भी जा सकते हैं, यहाँ पर रहने वालों कि उम्र ब्रमाजी के एक दिन के बराबर है, जिकि मनुश्य के उम्र के ले लोकों में जाएगी, जनक लोक, यह लोक महर लोक से दो करोड योजन उपर है, और यहाँ विराज नाम के देवगण विराज मान है, तब लोक जनक लोक से आठ करोड योजन पर है, और यह एक योजन बराबर 12 किलोमेटर होता है, इस लोक में विश्णु के अवतार मा आने जाने वाले चार कुमार निवास करते हैं, जिनका नाम है सनत, सनक, सनंदन और सनातन है। या श्वनी कुमार है यानि कभी भी इनके मृत्यू नहीं होगे। इनका शरीर कभी छोटा है, मानो आप किसी पांच साल के बच्ची को देख रहे हो। अपनी पवितरता और साफ मन के कारण इन्हें हर लोग में आने जाने की अनुमती प्राप्त है। तप लोग में ये चारो कुमार के वल तपस्या करते हैं, इसलिए इस जगह को तप लोग कहा गया है। सत्य लोग, तप लोग से 12 करोड यूजन उपर है। सत्य लोग, जिसे ब्रह्म लोग भी कहा जा सत्य लोग इन 14 लोगों में सब से उपर आता है और इसमें ब्रहमांड के रज्यता ब्रहमा नेवास करते हैं। ब्रहमा जी के साथ यह उनकी पतनी माता सरस्वती भी रहती हैं। यहाँ पर ऐसी पवित्रा अत्माएं भी रहती हैं जिन्होंने बहुत अच्छे कर्म करके सत्के लोग में अपनी जगह बनाई है। अब बात करेंगे हमारे भूलोग यानी प्रत्वी लोग की ये चोदे लोगों में साथवे स्थान पर है। यहाँ पर पाप और पुन्य मोलजने वाले इंसान भगवान और देवी देवताओं के निगरानी में अपना जीवन वधीत करते हैं। इस लोग में हम नश्वर लोग पाप पुन्य और मृत्यू लोग भी कहते हैं। भू लोग पूरी तरह से समय से बंधा हुआ है। और यहाँ वो चीज जीवित है। उसे एक नहीं के दिन मरना है। प्रत्वी से नीचे साथ लोग हैं। अरभवन के पारे में जानते हैं। आईए अतल लोग। प्रत्वी के नीचे जो पहला लोग आता उसका नाम है अतल लोग यहाँ पर बाला नाम के असुर का राज है जो की माया का पुत्र है और इसने चानवे तरह की माया रची हुई है। वितल लोग यहाँ पर भगवान शिव का एक रूप अपने पारशद भूतों के साथ रहता है जिसे हाट के श्वर कहा जाता है। सूतल लोग इस लो राजा बली बही राजा हैं जिनके पास भगवान विश्णू बामन अवतार लेकर धर्ती के तीन पग मांगने पहुँचे थे। जिसके बाद भगवान ने अपने दो कदमों में तीनों लोगों को नाप लिया था और फिर तीसरे पहर को रखने के जब जमीन नहीं बची तो बली ने उनके सामने अपना सर रख दिया था तब भगवान विश्णू जिने उसके सर पर अपना पहर रख़ों से सूतल लोग भीज दिया था तब ही से राजा बली इसी लोग में रहते हैं। दूसे उत्पन होए अनेको सर वाले साम रहते हैं यहां तक शक, खोक, कालिया, सुशील, आदी नाम के नाग निवास करते हैं। रसातल लोग इस लोग में राक्षशों का घर है क्योंकि यहां परशक्ति शाली दानव और देट निवास करते हैं। यहां जो राक्षश रहते हैं वे देवताओं के सबसे कटर शत्रू हैं। उसके बाद आता है पाताल लोग है। इस लोग में सेन्य, कुलीक, महा सेन्या, सोहित दनंज, दृतरास्ट, संगसूल, कंपल, अख्तर, देवदत, आती बड़े क्रोध और बड़े बड़े फन वाले नागो कवास है। पाताल लोक का राजा वासुकी है और वो इस लोक की राज़धानी बहुगवती में रहते हैं। इस लोक में सुन्दरवन हैं और सुन्दर सरोवर भी हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आओ तो लाइक कीजिए और हैसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत